YouTube पर gaming channel बनाकर 8 से 10 महीने में 25 लाख रुपए भी कमाए जा सकते हैं। हमारे एक स्टूडेंट ने कमाए हैं, आप देखो। YouTube पर चैनल बनाकर 8 से 10 महीने में कैसे 21 लाख रुपए कमा लिए, सब कुछ आपके सामने है। इस बंदे ने इतना पैसा कैसे कमा लिया 8 से 10 महीने में, सिर्फ यूट्यूब से 25 लाख रुपए। इसके बारे में भी आगे बातें करेंगे। अर्निंग में मैं आपको दिखाऊंगा 1000 व्यूज पर कितना पैसा मिल जाएगा, सब कुछ आपको पता चलने वाला है। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपको कौन सा गेम खेलना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट है, हर किसी का ये क्वेश्चन रहता है कि कौन सा गेम खेलें। और यहाँ पे एक ये है, चैनल का नाम क्या रखें, चैनल के नाम में बहुत कंफ्यूजन रहती है, ये भी डाउट आपका क्लियर हो जाएगा इसी वीडियो में। अब यहाँ पे ये देखो एडिटिंग कैसे करनी है, एडिटिंग भी इस वीडियो में सिखाएंगे। शॉर्ट्स बनाए या लॉन्ग वीडियो बनाए। जब आप गेमिंग वीडियो अपलोड करोगे आपको शॉर्ट्स डालने चाहिए एक चैनल पर या अलग-अलग चैनल बनाना चाहिए, इसके बारे में बात करेंगे। अब यहां पे लिखा हुआ है कितना पैसा मिलता है, कितना पैसा मिलता है इसी वीडियो में मैं आपको लाइव दिखाऊंगा कि कितना पैसा आप शॉर्ट्स से कमा सकते हो। मतलब शॉर्ट वीडियो बना के या लॉन्ग वीडियो बना के gaming channel पे कितना पैसा मिलता है, सब कुछ पता चलेगा इस वीडियो में। तो इस वीडियो को अभी लाइक कर दो, बाद का कोई चक्कर नहीं है, अभी लाइक कर दो। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दो, सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे, फिर कोई और वीडियो देखने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि आपको कौन सा गेम खेलना चाहिए। आपके पास एक नहीं 10 ऑप्शन है, आपको मैं 10 गेम दे रहा हूं, 10 में से जो आप चाहो वो खेल सकते हो। अगर मैंने आपको बोला कि भाई आप पबजी गेम खेलो, क्या आप खेल लोगे? क्योंकि आपको तो फ्री फायर खेलना आता है अच्छे से। अगर मैंने आपको बोल दिया कि भाई जी टी ए 5 खेलो और अच्छे वाले कंप्यूटर में खेलना है, अब आपके पास कंप्यूटर नहीं है, कैसे खेलोगे? भाई जो मैंने आपको स्टार्टिंग में क्लिप दिखाया, जिस बंदे ने 25 लाख रुपए कमाए उसने सब कुछ मोबाइल से किया है, उसको कंप्यूटर वगैरह की जरूरत नहीं पड़ी। तो अगर आपके माइंड में ये सब चीजें चल रही हैं कि स्टार्टिंग में मेरे को कंप्यूटर की जरूरत पड़ेगी, अपने दिमाग में से अभी निकाल दो, किसी कंप्यूटर की आपको जरूरत नहीं है, आप सब कुछ अपने मोबाइल से कर सकते हो। तो आपके पास सबसे पहले एक स्मार्टफोन होना चाहिए। अब स्मार्टफोन ये नहीं भाई कोई 5000 रुपये वाले में आप गेम खेल लोगे, 10,000 रुपये वाले में भी अच्छे तरीके से गेम नहीं चलता है। आपका मोबाइल होना चाहिए जिसमें आप गेम खेलते हो, आपको गेमिंग में इंटरेस्ट है तभी तो आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है। तो आपको क्या करना है, एक अच्छा सा मोबाइल ले लेना है, अगर है तो बहुत अच्छी बात है, आजकल तो हर किसी के पास अच्छा ही मोबाइल होता है। तो भाई आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है। पहला ऑप्शन आपके पास है कि आप पहले ऑप्शन पर रख सकते हो पबजी, आप पबजी खेल सकते हो। पबजी खेलना एक अलग बात हो गई एंड उसको रिकॉर्ड करना कैसे करना है सबको बताऊंगा। दूसरा ऑप्शन आपके पास हो गया फ्री फायर, तो भाई दो गेम्स के ऑप्शन आपके पास हो गए। तीसरा आपके पास हो गया जी टी ए 5, लेकिन भाई ये गेम आपको कंप्यूटर में खेलना पड़ेगा। अब मोबाइल के लिए आपको ही पता है कौन कौन से गेम्स आते हैं। अब आपको करना क्या है ये जान लीजिए। मान लो भाई आप बहुत बढ़िया एक्सपर्ट हो, मान लो कि भाई आपको पबजी अच्छे से खेलना आता है या आपको फ्री फायर अच्छे से खेलना आता है, तो आपको नॉर्मली गेम खेलना है। जैसे आप गेम खेलते हो इसी तरीके से आपको गेम खेलना है। गेम खेलने में कोई दिक्कत नहीं है। जब आप गेम खेलोगे तो उसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेना है, बस इतना आपको करना है। जैसे आप गेम खेल रहे हो कोई भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर से कर सकते हो, या मोबाइल के भी आजकल तो स्क्रीन रिकॉर्डर आते हैं, उससे स्क्रीन रिकॉर्डिंग करनी है। तो गेम खेलते खेलते आप साथ में पीछे से वॉइस ओवर भी करो, साथ में आपको बोलना भी है कि अब हम ये कर रहे हैं, ओ भाई इसको उड़ा दिया, ओ भाई इसका गन मार दी, मतलब हेड शॉट, ये शॉट, वो शॉट, इस तरीके से आपको पीछे से रिकॉर्ड भी करना है। मान लो आप अपने दोस्त के साथ खेल रहे हो तो वो भी रिकॉर्ड करो, सब कुछ रिकॉर्ड करो। लेकिन अगर आप ये करोगे कि आप फ्री फायर खेल रहे हो और आपने उसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लिया, एसआर का मतलब स्क्रीन रिकॉर्डिंग समझना, और आपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर दिया, डायरेक्ट उसको यूट्यूब पर अपलोड कर दिया, बताओ भाई क्या वैल्यू है इस गेम की, क्या वैल्यू है? इस तरीके से लाखों लोग अपलोड करते हैं, तो इसलिए तो उनका चैनल ऊपर को नहीं उठता। वीडियो वायरल हो जाएगा लेकिन चैनल उठ जाएगा, कोई जानेगा ही नहीं। तो आपको अपना फेस वैल्यू भी बनाना है, आपको पैसा भी कमाना है, आपको स्पॉन्सरशिप भी करना है। आने वाले टाइम में अच्छा पैसा कमाना चाहते हो गेमिंग से तो भाई पीछे से वॉइस ओवर करना जरूरी है, पीछे से आपको बोलना पड़ेगा। पीछे से नहीं बोलोगे तो आप पैसा नहीं कमा पाओगे। आपका वीडियो वायरल भी हो गया तो आपको कोई नहीं जानेगा। आप जब गेमिंग में एक्सपर्ट हो तो दिखाओ ना उसको। आपको शर्म आती है जब यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करते हो, शर्माने की जरूरत नहीं है। तो इसमें आपको फेस दिखाने की जरूरत नहीं पड़ी अभी तक। पहला तरीका ये हुआ। अब इसमें दूसरा तरीका क्या है, आपको अपना एक मोबाइल हाथों में ले लेना है, जिस मोबाइल में आप गेम खेल रहे हो। मान लो आप उसमें फ्री फायर खेल रहे हो, तो मैं आपको दिखाता हूं। आपको इस तरीके से गेम खेलते रहना है। सामने अगर आपके पास Camera है तो Camera सामने रख लो, Camera सामने रख लो, या फिर घर में दूसरा फोन है, मम्मी पापा का कोई भी फोन होगा, सिस्टर का फोन ले लो। स्टार्टिंग में जरूरत नहीं है कि भाई आपको नया ही फोन खरीद के लेकर आना, ये फालतू की चीजें मत करना। तो आपको फोन हाथों में पकड़ना है, एक सामने रख लेना है, जिससे कि आपके रिएक्शन भी रिकॉर्ड होते रहे, ठीक है। और उसको आप एडिटिंग में साइड में लगा सकते हो। बहुत सारे गेमर्स ऐसे करते हैं। तो आप अपना गेम खेलते रहोगे, सामने से रिकॉर्डिंग होता रहेगा। एडिटिंग मैं आपको सिखा दूंगा, एडिटिंग करना बहुत आसान है, आसानी से मैच कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस तरीके से आप गेम खेलते रहोगे, सामने से रिकॉर्डिंग हो रहा है, तो आपका बहुत जबरदस्त वीडियो बनेगा। इससे क्या होगा, लोगों को इंटरेस्ट आएगा, आपका भी फेस वैल्यू बनेगा। अगर आपको फेस वैल्यू से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ आपको आपको फेस हाइड करके यूट्यूब चैनल ग्रो करना है, जैसे टोटल गेमिंग ने किया और सैंतीस मिलियन सब्सक्राइबर के बाद फेस शो किया, तो भाई आपको गेम जबरदस्त खेलना पड़ेगा। टोटल गेमिंग जबरदस्त गेम खेलता है तभी तो लोग लाइक करते हैं। अगर आप नॉर्मली रिकॉर्ड करके ले भाई कर दिया अपलोड, कौन देखेगा आपको, देख भी लेंगे, कौन ही याद रखेगा आपको। तो कुछ तो अच्छा खेलना पड़ेगा ना आपको, अच्छा होना चाहिए आपके अंदर क्या क्वालिटी है गेम खेलने की, वो यूट्यूब पर दिखाओ। जैसे आप अपने दोस्त को बोलते हैं ना, मैं ये उखाड़ लूंगा, ये कर लूंगा, वो कर लूंगा, वो यूट्यूब पर दिखाओ अपनी कला। अगर लोगों को पसंद आ गया तो समझो लोग आपका फेस देखेंगे कि भाई फेस तो दिखाओ। जैसे मैं एक gaming channel शुरू कर दिया, फिर लोग मुझे बोलेंगे जुन्नू भाई आप अपना फेस तो दिखाओ, एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं, कोई gaming channel नहीं शुरू कर रहा, एक एग्जाम्पल दे रहा हूं कि कुछ क्वालिटी होनी चाहिए आपके गेम में। तो दूसरा तरीका मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आपको करना है। अब हम पीछे चलते हैं, यहाँ पे हमारा अगला पॉइंट आता है, चैनल का नाम क्या रखें, चैनल का नाम हमें क्या रखना चाहिए। देखो भाई अभी के टाइम में ये कंफ्यूजन बहुत सारे लोगों के दिमाग में है कि भाई हमें चैनल का नाम क्या रखना चाहिए। चैनल का नाम अगर आपका अच्छा नहीं होगा, थोड़ा अच्छा सा अट्रैक्टिव सा नाम नहीं होगा, तो आपके चैनल को कोई याद नहीं रखेगा। इस चीज का ध्यान रखना। आपका नाम है भाई अंकित, मान लो भाई आपका नाम अंकित है और आप इसके आगे अगर लगा देते हो अंकित गेमर्स तो चलेगा, जबरदस्त नाम है भाई। मतलब आपको एक नाम का आइडिया मैंने यहीं से दे दिया। अगर आपको अपना नाम अच्छा नहीं लगता तो आपको कोई निक नेम होगा। मान लो भाई आपकी गर्लफ्रेंड आपको प्यार से बुलाती है अंकु, तो भाई अपने चैनल का नाम रख दो अंकु गेमर्स, समझ रहे हो? या जो भी आपका निक नेम हो, जो भी आपको क्यूट सा नाम लगता हो वो आप रख सकते हो, लेकिन फालतू का नाम नहीं रखना है। अब कैसे चेक करेंगे कि ये नाम मैं रख सकता हूं या नहीं, उसके बारे में जान लो, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यूट्यूब पर जब आप अपने चैनल का नाम रखते हो, यूट्यूब को छान के घेर दो कि इस नाम से कोई और चैनल तो नहीं है। तो अभी मैं यूट्यूब पर सर्च करता हूं अंकित गेमर्स, तो यहां पे मैंने सर्च किया तो भाई यहाँ पे तो ऑलरेडी तीन लाख उनसठ हजार सब्सक्राइबर है, तो ये नहीं चलेगा। अगर मैं यहाँ पे अंकु कर देता हूँ, अंकु गेमर्स मैंने सर्च किया तो यहाँ पे अंकु गेमर्स भी ऑलरेडी आ चुका है। अब अंकु गेमर्स के चैनल पे जाता हूँ और यहाँ पे वीडियोस में जाता हूँ तो ये बंदा तो भाई रेगुलर नहीं है। अगर जैसे ये बंदे ने तीन महीने पहले वीडियो अपलोड किया था, देख रहे हो तीन महीने पहले, अब कल किया, और अगर ये बंदा इस तरीके से रेगुलर वीडियो अपलोड नहीं करेगा, बहुत दिनों दिनों में अपलोड कर रहा है, और आप इसी नाम का चैनल बना लेते हो अंकु गेमर का, और आप रोज डेली एक वीडियो अपलोड करते हो, तो इस बंदे का चैनल नीचे चला जाएगा, आपका चैनल ऊपर आ जाएगा। अब आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूं, आप लोग परेशान रहते हो कि यार जुन्नू भाई क्या चैनल का नाम रखे, कुछ सजेस्ट कर दो। भाई मेरे दोस्त बोलते हैं लिटरली कि भाई भाई चैनल का नाम सजेस्ट कर दे यार, चैनल का नाम क्या रखूं। तो आपके दिमाग में जो भी गेम का नाम आ रहा है सबसे पहले यहाँ पे सर्च करो, जैसे मैंने किया जुन्नू गेमर्स, तो जुन्नू गेमर्स मैंने यहाँ पे सर्च किया। अब देखते हैं कोई है क्या, तो भाई जुन्नू मलिक गेमिंग है। आपको क्या करना है, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पे आपको सर्च फिल्टर पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा वो ऑल पर आपको क्लिक करना है, ऑल पर। उसके बाद यहाँ पर आपको चैनल पर क्लिक करना है, चैनल पर क्लिक करके नीचे आपको अप्लाई कर देना है। अब क्या होगा, जितने भी इस नाम से चैनल होंगे वो सारे के सारे आ जाएंगे। देखो सारे के सारे चैनल आएंगे। अब अगर आपको लग रहा है कि आठ सब्सक्राइबर है, नौ सब्सक्राइबर है, दस सब्सक्राइबर है, तो आप चैनल बना लो। अगर आप रेगुलर वीडियोस अपलोड करोगे तो इन चैनल्स की कोई वैल्यू नहीं रहेगी, आपका चैनल ऊपर आ जाएगा। बस यह है चैनल फाइंड करना, कोई बड़ी बात नहीं है। तो जब भी चैनल का नाम रखते हो ये फिल्टर लगा के देख लो कि ये ऑलरेडी यूट्यूब पर तो नहीं है। जैसे जुन्नू मलिक गेमिंग है तो भाई यहाँ पे तो ऑलरेडी साठ हज़ार सब्सक्राइबर हैं, तो मुझे कुछ और नाम सोचना चाहिए। मैंने आपको बता दिया कि भाई अंकु गेमर रख लो, अंकु गेमर तो ऑलरेडी है, आपका नाम ऊपर नहीं आएगा क्योंकि ऑलरेडी भाई बंदे के सब्सक्राइबर हैं इतने सारे। आपको यूट्यूब पर काम करना है, आप यूट्यूब से पैसा कमाओगे तो आप स्टार्टिंग में क्या अपने चैनल का नेम नहीं सोच सकते?
चैनल का नाम सोचने में लिटरली एक एक दिन लग जाता है, सीरियसली बता रहा हूँ, दो दो दिन लग जाते हैं। लोग अपने चैनल का नाम डिसाइड नहीं कर पाते। जैसे मैंने आपको बताया, इस तरीके से फिल्टर करके अपना सर्च करो और अपना नाम रखो, कोई भी अच्छा सा अट्रैक्टिव नाम होना चाहिए, फालतू का नहीं, यानी जीरो वन जीरो टू लास्ट में लगा दिया। तो चैनल का नाम खुद डिसाइड करो, अपने दोस्त से आइडिया ले लो अगर वो दे सकता है यूनिक आइडिया, लेकिन चैनल का नाम मैं आपको रिकमेंड करूंगा खुद से रखो। जैसे फिल्टर लगा के मैंने आपको बताया, चेक कर लो यूट्यूब पर जाकर, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है चैनल का नाम रखना, आप लोग हवा बनाते हो हर चीज का। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा है शॉर्ट्स बनाए या लॉन्ग। ये बहुत बड़ा डाउट है भाई लोगों का कि हम शॉर्ट्स बनाए या लॉन्ग। तो इसका डाउट क्लियर करने के लिए हम चलते हैं यहाँ पे टोटल गेमिंग के चैनल पर। वैसे हम ऑलरेडी टोटल गेमिंग के चैनल पर हैं, तो यहाँ पे आप लोग खुद चेक कर लो कैसे वीडियोस अपलोड होते हैं। यहाँ पे शॉर्ट्स भी होते हैं, लॉन्ग भी होते हैं। अब आपको एक चीज बताता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ, इस चीज को बड़े ध्यान से सुनना। इस चैनल का एग्जाम्पल देकर मैं आपको समझाऊंगा। तो चलिए यहाँ से आगे चलते हैं और इसको इरेज करते हैं। मान लो भाई आपने अपना एक gaming channel बना लिया, आपने स्टार्ट किया हुआ है, ऑलरेडी किया हुआ है, और एक हो गए आपके लॉन्ग वीडियोस और यहाँ पे आप वीडियोस अपलोड कर रहे हो गेमिंग वाले, और एक हो गए आपके शॉर्ट वीडियो। अब शॉर्ट्स में आप अपलोड कर रहे हो अपने वीडियो जिसमें फेस कैम है और आप फालतू के वीडियोस बना रहे हो, आप जिम में जा रहे हो वो वीडियो डाल रहे हो, कुछ भी डाल रहे हो। मान लो आप यहाँ पे गेमिंग वीडियोस बना रहे हो और गेमिंग से रिलेटेड ही आप शॉर्ट वीडियो अपलोड करते हो, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। मान लो आप फ्री फायर खेलते हो, पबजी खेलते हो, कोई भी गेम खेलते हो, लोग आपको जब देखना पसंद करेंगे जब आप कुछ अलग करोगे। कुछ अलग का मतलब समझ रहे हो, जैसे आप अपने दोस्तों के साथ खेलते हो ना और एक दो गाली दे दो तो नॉर्मल वाली बात कर रहा हूँ, ऐसे नहीं आपको गालियाँ देनी है, गालियाँ देनी मैं आपको नहीं सिखा रहा हूँ। जैसे आप बातें करते हो, थोड़ी ऐसी वैसी बातें करते हो कि भाई अरे ये करना, आगे चल भाई, हटा, मार दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, इस तरीके से होता है ना गेमिंग में, मैं देखते रहता हूँ अपने दोस्तों को। तो इस तरीके से ही आपको करना है, इस तरीके से ही आपको करना है, वही रिकॉर्ड करके डालना है बस। अब जैसे आपने एक लॉन्ग वीडियो तैयार किया, अब लॉन्ग वीडियो आपका मान लो भाई 20 मिनट का आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो गया, यहाँ पे एस आर में लिख देता हूँ, एस आर का मतलब स्क्रीन रिकॉर्डिंग। मान लो आपका 20 मिनट का स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो गया, अब उसमें 20 मिनट में से आपने एक वीडियो निकाल लिया अपना 8 मिनट का, अब आपका कुछ यहाँ पे बच गया, तो आपको यहाँ से कुछ शॉर्ट्स के लिए निकाल लेना है। शॉर्ट्स के लिए 15 से 20 सेकंड का एक क्लिप निकाल लो, तो 15 से 20 सेकंड का क्लिप निकालोगे, एक तो आपका शॉर्ट वीडियो का जुगाड़ हो गया, एक आपका लॉन्ग वीडियो का जुगाड़ हो गया। तो आप एक चैनल पर ध्यान से देखो, यहाँ पे अज्जू भाई की तरह शॉर्ट्स भी अपलोड कर सकते हो और लॉन्ग वीडियो भी अपलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हो टेक से रिलेटेड या कॉमेडी से रिलेटेड या कुछ और डाल रहे हो, अपनी पर्सनल वीडियोस डाल रहे हो, कोई भी वीडियो डाल रहे हो, नहीं चलेगा। लेकिन अगर आप गेमिंग से रिलेटेड ही वीडियो डालते हो कुछ इस तरीके से लिखकर, भाई अज्जू भाई से सीखो ना यार, ट्रिक सीखो, ऊपर आपको एडिटिंग में बस लिख देना स्कैम ओपी बोलते, तो इस तरीके से व्यूज चेक करो यार, चौवन मिलियन, चवालीस मिलियन, तो इनसे भी आपको लोग पहचानेंगे। ये लगाओ यार ट्रिक, इससे आपके बहुत जल्दी सब्सक्राइबर बढ़ते हैं।
लेकिन इस चीज का ध्यान रखना, शॉर्ट्स आपकी गेमिंग की ही होनी चाहिए। अगर कोई और शॉर्ट वीडियो होंगे नहीं चलेगा, नहीं चल पाओगे आप इस तरीके से, क्योंकि आपके पास घुचड़ पुचड़ ऑडियंस हो जाएगी, आधी कुछ आधी कुछ। तो अज्जू भाई का चैनल चेक करो, यहाँ पे अगर हम पॉपुलर वीडियो पे क्लिक करते हैं सारी की सारी आपको गेमिंग से रिलेटेड मिलेंगे, कोई फालतू का वीडियो नहीं मिलेगा। और जब भाई बंदा पॉपुलर हो जाता है ना, उसके बाद कुछ भी डालो लोग वही देखना शुरू करते हैं, ये होता है भाई। तो ये डाउट आपका मैं उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा कि आपको शॉर्ट्स बनानी चाहिए या लॉन्ग, बस एक ही चीज अपलोड करना, मतलब शॉर्ट्स पे भी गेमिंग वीडियो, लॉन्ग पर भी गेमिंग वीडियो। अब आप एक काम और कर सकते हो, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है, काफी सारे लोग ये चाहते हैं कि हमारा शॉर्ट्स का चैनल अलग हो और लॉन्ग वीडियो का चैनल अलग हो। तो आप एक काम करो, एक शॉर्ट्स का चैनल बनाओ, एक लॉन्ग वीडियो का चैनल बनाओ। तो जहां पे आप लॉन्ग वीडियो डालोगे वहां पे आपको शॉर्ट्स नहीं डालनी है, और जहां पे आप शॉर्ट्स डालोगे वहां पे आपको लॉन्ग वीडियो नहीं घुसानी है, ध्यान रखना। और जहां पे आप लॉन्ग वीडियो डालोगे वहां पे आपको शॉर्ट्स नहीं डालनी है, इस चीज का ध्यान रखना। मान लो आपका एक शॉर्ट्स चैनल ग्रो हो गया, तो उसके बाद आप अपनी ऑडियंस को लॉन्ग वीडियो पे लेकर आ सकते हो आसानी से, बहुत आसान है यार। मैं आपको हमेशा अच्छी चीज सजेस्ट करता हूं, तो मेरी बात सुनो, आप एक ही चैनल पर शॉर्ट्स भी डालो, लॉन्ग भी डालो, गेमिंग से रिलेटेड ही होनी चाहिए। अब आप इस स्क्रीनशॉट को देखो, ये मैंने शॉर्ट वीडियो अपलोड किया और अपनी लॉन्ग वीडियो का लिंक नीचे दे दिया, जिसको मेरी लॉन्ग वीडियो देखनी है वो नीचे क्लिक करेगा, समझ रहे हो। तो इस तरीके से शॉर्ट्स बनाकर आप अपनी लॉन्ग वीडियो पे ट्रैफिक लेकर आ सकते हो। तो दो चैनल का झंझट ना पालो, एक से ही अपना काम चलाओ, वरना फालतू की टेंशन बढ़ेगी आपकी। तो हमने एक पॉइंट मिस कर दिया, और मुझे पता है आप लोग सोच रहे होंगे कि जुन्नू भाई ने ये क्यों नहीं बताया, तो हमने मिस कर दिया एडिटिंग कैसे करें। तो चलिए अब एडिटिंग ही सीखते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि पैसा कितना मिलता है, पैसा कितना कमा सकते हो। तो अब एडिटिंग सीख लो पहले, उसके बाद पैसा भी देख लेना। तो एडिटिंग करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन आपके पास है वी एन एप्लीकेशन, ये बिल्कुल फ्री है। सेकंड ऑप्शन आपके पास है काइन मास्टर। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि भाई आप काइन मास्टर से एडिटिंग करो, और मैं भी आपको काइन मास्टर से ही एडिटिंग सिखाऊंगा, क्योंकि इसको फर्स्ट ऑप्शन पर रखो तो काइन मास्टर से ही एडिटिंग सिखाऊंगा। वीएन से करना चाहो वीएन से कर सकते हो, दोनों सही हैं। काइन मास्टर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। ये चीज़ें तो आपको ऑलरेडी पता होंगी। तो आपको यहाँ पे मीडिया पर क्लिक करना है। मीडिया पे जैसे आप क्लिक करोगे आपको अपनी गेमिंग की स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे ऐड कर लेनी है। जो आपने गेम खेला और उसका स्क्रीन रिकॉर्ड किया वो आपको यहाँ पे ऐड करना है। चलिए मैं कर लेता हूँ। तो अभी मैंने यहाँ पे लगभग 20 मिनट का एक वीडियो ऐड कर दिया। ये चेक करो भाई, 20 मिनट का। ये सिर्फ स्क्रीन रिकॉर्डिंग है और पीछे से इसमें आवाज़ आ रही है। तो अभी मैं इसको बताता हूँ कि आपको कैसे करना है। जैसे मान लो आपने गेम खेल लिया और आपको ऑलरेडी पता है कि मैं कहाँ पे क्या करने वाला हूँ। एक तरीका मैंने आपको पहले ही बताया कि आप साथ के साथ अपनी वॉइस भी रिकॉर्ड कर सकते हो। जैसे मैं ये गेम खेल रहा हूँ तो मैं साथ के साथ रिकॉर्डिंग भी कर सकता हूँ, तो मेरी ये टेंशन खत्म हो जाएगी बाद में वॉइस ओवर करने की। अब एक तरीका क्या है, यहाँ पे मैं रिकॉर्डिंग पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे मैं ओके करता हूँ और स्टार्ट पर मैं क्लिक करता हूँ। ये देखो गाइस, मैं यहाँ से बाहर जा रहा हूँ और बाहर जाते ही देखो मैंने यहाँ से गन चेंज की और यहाँ पे मारा मैंने बम फेंक के, और उसके बाद यहाँ पे ऐसे, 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 मतलब ये तो आपको ही पता होगा, मैं तो सिर्फ आपको आइडिया दे रहा हूँ।
अब मैं यहाँ से गाइस चुपचाप निकल गया और उसके बाद मैंने यहाँ पे बंदूक चलाई और ये चक्कर वो बच गए भाई, बच गए बच गए। इस तरीके से आपको क्या करना है, पीछे से वॉइस ओवर करना है और ये आप परफेक्ट करोगे क्योंकि आपको पता है आपने गेम खेल लिया। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है, कोई क्लिप आगे जा रहा है, कोई पीछे जा रहा है, आपको वॉइस मैच नहीं हो पा रहा, तो भाई आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर क्लिक करो, ऊपर कैची वाला एक आपको आइकन नजर आ रहा होगा, आपको बस यहाँ पे क्लिक करना है और इसको स्प्लिट कर देना है। स्प्लिट कर दोगे और आप आगे पीछे से चाहो इसको एक बार और स्प्लिट कर देता हूँ। मान लो आपको इस वाले पार्ट की स्पीड बढ़ानी है, इस वाले पार्ट की, और तो आपको यहाँ पे स्पीड का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इसकी यहाँ से थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दो ताकि आपका ऑडियो बिल्कुल परफेक्ट मैच हो। और मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप एक काम करो, साथ के साथ पीछे से स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लो, वो वॉइस ओवर कर लो, जैसे गेम खेल लो तभी बोलना शुरू कर दो। लेकिन हर कोई नहीं कर पाता ये चीज़, मुझे पता है हर किसी के बस का नहीं है, तो इसलिए बाद में वॉइस ओवर कर सकते हो, काइन मास्टर से आप इजीली एडिटिंग कर सकते हो। अब ये तो मैंने आपको बता दिया पीछे से वॉइस ओवर कर सकते हो। देखो अभी एक वॉइस ओवर मान लो एक मैंने यहाँ पे लगा दिया, अब मैं रिकॉर्डिंग पर क्लिक करता हूँ, फिर से स्टार्ट पर क्लिक करता हूँ, अब यहाँ से शुरू करता हूँ। तो गाइज उसके बाद मैं जैसे छत पे गया, मैंने गेट खोला, यहाँ पे मेरे को लग रहा था एनिमी है भाई, तो मैं यहाँ से अपना निशाना लगा के खड़ा हुआ था और मुझे लग रहा था कि आने वाला है, बस ये आ गया, मैंने उड़ा दिया इसको, गोली से उड़ा दिया। देख रहे हो इस तरीके से परफेक्ट आप मेरे से बेहतर कर सकते हो क्योंकि आपको गेमिंग के बारे में ज़्यादा नॉलेज है, मुझे इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं है, लेकिन फिर भी मैं देखता हूँ भाई लोगों को इस तरीके से होता है। तो ये तो मैंने आपको वॉइस ओवर करना बता दिया। मान लो भाई आपको अपना फेस ऐड करना है, जो आप गेम खेल रहे हो, आपने रिएक्शन वीडियो सामने से बनाया जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, तो आपको यहाँ पे लेयर पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको मीडिया पर क्लिक करना है। अब आपने जो रिएक्शन वीडियो बनाया उसको यहाँ पे ऐड कर लेना है। ये देखो मैंने तो अभी कोई नॉर्मली वीडियो ऐड कर लिया, आप जो रियल रिएक्शन वाला वीडियो होगा वो ऐड करना। उसके बाद आपको यहाँ पे एक क्रॉपिंग का ऑप्शन मिलेगा, क्रॉप पे जाना और इसको आप इस तरीके से क्रॉप कर सकते हो। अब आपकी मर्जी है, आप इसको किसी भी कोने में चिपका सकते हो, इस तरीके से पकड़ के इस कोने में चिपका दो, जिस भी कोने में चाहो आप इस कोने में चिपका सकते हो, ठीक है। ये तो मैं आपको नॉर्मली लगा के दिखा रहा हूँ, आपको रियल रिएक्शन वाला करना है और आप इसको आगे पीछे इस तरीके से पकड़ के आगे पीछे कर सकते हो। मान लो ये रिएक्शन आपने यहाँ पे दिया था तो आप इसको यहाँ पे रख सकते हो। देखो ये प्ले करा, ओ भाई ये आप तो जो ओरिजिनल आपका ऑडियो होगा ये तो अभी मैच नहीं हो रहा इसके साथ, तो मैंने आपको बता दिया इस तरीके से आप साइड में फोटो लगा सकते हो अपना, मतलब वीडियो लगा सकते हो जो आपने रिएक्शन वाला रिकॉर्ड किया। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ आ गया, कोई इतना हार्ड काम नहीं है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, तुम्हारा भाई है तो मैं आपको सब कुछ आसानी से सिखा दूंगा। तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना यार, सब्सक्राइब जरूर करके जाना। तो वीडियो जब आपका रेडी हो जाएगा, वीडियो रेडी होने के बाद ऊपर आपको एक्सपोर्ट पर क्लिक करना है। तो वीडियो रेडी करने के बाद इस चीज़ का बहुत सारे लोग ख्याल नहीं रखते, इसको थर्टी एफ पी एस पे सेव मार देंगे, तो यहाँ से इसको सिक्सटी कर लेना है ताकि आपका गेम स्मूथ लगे। और उसके बाद सेव एज वीडियो पर क्लिक करो, आपका वीडियो तैयार कर दो अपलोड। बाकी एडिटिंग तो आपको आती होगी इससे ज़्यादा।
तो अब हम बात करते हैं कि gaming channel पर पैसा कितना मिलता है, एक हज़ार व्यूज पर कितना पैसा मिलता है, हम कितने लाख रुपए महीना कमा सकते हैं। सारे डाउट आपके इस वीडियो से क्लियर होने वाले हैं। स्पॉन्सरशिप से कितना पैसा मिलता है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। एक तो होता है भाई यूट्यूब से कितना इनकम होता है और एक होता है स्पॉन्सरशिप से कितना इनकम होता है। अभी जो हम बात करने वाले हैं वो करने वाले हैं यूट्यूब से कितना पैसा मिलता है, आरपीएम कितना रहता है। ये चेक करो, मेरे पास गेमिंग वीडियो के स्क्रीनशॉट पड़े हुए हैं, एनालिटिक्स के स्क्रीनशॉट पड़े हुए हैं कि गेमिंग वाले कितना पैसा कमाते हैं। तो मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं, कन्वर्ट करके भी दिखाऊंगा। ये तो मैं आपको यूट्यूब का इनकम दिखा रहा हूं कि आप यूट्यूब से कितना कमा सकते हो एंड आपको स्पॉन्सरशिप से कितना मिलेगा वो आगे बात करेंगे। तो यहाँ पे ये चेक करो, इस वीडियो पर जो व्यूज आए, इस पर व्यूज मिले अड़तीस हज़ार पाँच सौ और इस पे जो आरपीएम है वो है जीरो पॉइंट चौंतीस। मतलब मानकर चलो, रुको यार मैं आपके सामने कैलकुलेट ही कर लेता हूँ, जीरो पॉइंट चौंतीस। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ और यहाँ पे जीरो पॉइंट चौंतीस, मतलब आपको अट्ठाईस रुपये मिलेंगे एक हज़ार व्यूज़ पर। एक हज़ार व्यूज़ पर सिर्फ आपको अट्ठाईस रुपये मिलेंगे। अब ये फिक्स नहीं होता है, ज़रूरी नहीं कि आपको एक हज़ार व्यूज़ पर अट्ठाईस ही रुपये मिलेंगे। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, आपको इस वाली वीडियो पर व्यूज़ देखो कितने आए, पाँच लाख बहत्तर हज़ार व्यूज़। और यहाँ पे अर्निंग देखो, आरपीएम मतलब एक हज़ार व्यूज़ पे हमें कितना पैसा मिल रहा है, जीरो पॉइंट फोर्टी सिक्स का आरपीएम है। तो यहाँ पे हमें दो सौ बासठ डॉलर मिले पाँच लाख बहत्तर हज़ार व्यूज़ को। तो मैं आपको एग्जैक्ट बताता हूँ, ये मैं चलता हूँ जीरो पॉइंट फोर्टी सिक्स में यहाँ पे ऐड करता हूँ, इसको यहाँ से हटाता हूँ फोर्टी सिक्स। तो ध्यान से देखो यहाँ पे अड़तीस रुपये हमें एक हज़ार व्यूज़ पर मिलते हैं। अब आपने से बहुत सारे लोगों के माइंड में आ रहा होगा क्या जुन्नू भाई ये फिक्स होता है? नहीं, ये फिक्स नहीं होता है, ये आरपीएम आपका कितना भी हो सकता है। हाईएस्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये चेक करो, जो गेमिंग वाले वीडियोस होते हैं, इस वीडियो पर हमें व्यूज मिले अट्ठासी हज़ार सौ व्यूज और इस पे अर्निंग है जीरो पॉइंट चौवन, मतलब सैंतालीस डॉलर का अर्निंग है। तो इस पे हमें एक हज़ार व्यूज का जीरो पॉइंट चौवन, लगभग हमें चालीस रुपये मानकर चलो, चालीस रुपये। मैं आपको एग्जैक्ट बता देता हूँ, चवालीस रुपये, लगभग पैंतालीस रुपये मानकर चलो एक हज़ार व्यूज पर हाईएस्ट आपको मिल सक, मिल सकते हैं। अगर हम अंदाज लगाकर चलें एक हज़ार व्यूज पर पचास रुपये का, यस आप कमा सकते हो। कैसे कमा सकते हो चलिए उसके बारे में बताता हूँ। देखो आप सिर्फ इतना ही नहीं कि भाई आपकी वीडियो सारी की सारी कोई पाँच मिनट की तो नहीं रहेगी। मान लो आपका कोई पाँच मिनट का वीडियो है तो पाँच मिनट की वीडियो पे एक ऐड स्टार्टिंग में आ सकता है। अब लास्ट तक हर कोई वीडियो नहीं देखता है तो लास्ट में जो ऐड है हम इसका रिवेन्यू काउंट नहीं करते हैं। अब यहाँ पे मान लो आपने कोई वीडियो बनाया और उस वीडियो का लेंथ आपने यहाँ पे रख दिया आठ मिनट, तो आठ मिनट की वीडियो में आप एक ऐड यहाँ पे भी लगा सकते हो और एक ऐड यहाँ पे भी लगा सकते हो वीडियो से थोड़ा सा पहले। और गेमिंग वीडियो की अगर बात करें वो होती है भाई आधे आधे घंटे की, तीस तीस मिनट की वीडियो होती है। तो आप एक ऐड यहाँ पे लगाओ, एक ऐड यहाँ पे लगाओ, एक ऐड यहाँ पे लगाओ, आप अपनी मर्जी से अपनी वीडियो में ऐड लगा सकते हो अगर आठ मिनट से ऊपर का वीडियो है। तो मैं आपको एग्जाम्पल के साथ दिखा भी देता हूँ, ये चेक करो। और अभी हम आ चुके हैं टेक्नो गेमर्स के चैनल पे।
ये बंदा बहुत पैसा कमाता है भाई यूट्यूब से गेमिंग वीडियोस बनाकर। ये चेक करो, वीडियो की लेंथ चेक करो, 30 मिनट 25 मिनट, वीडियो का लेंथ ज़्यादा ही रहता है गेमर्स का, एक एक घंटे का भी है भाई का। जो जीटीए वाली सीरीज है ये चेक करो, एक घंटा सात मिनट का, ये माइनक्राफ्ट गेम का है। तो ये सब चीज़ें आप जब ट्राई करोगे, जब आप परफेक्ट हो जाओगे गेम में, जब आप यूट्यूब से पैसा कमा लोगे, उसके बाद ही ये सब गेम्स खेल पाओगे। अगर आपका बजट है, आपकी फैमिली स्ट्रांग है, आपका अच्छा खासा भाई बिजनेस विजनेस है, जो भी है, आप अच्छा कंप्यूटर ले सकते हो, तो कर दो भाई, स्टार्ट करो, बड़ा वाला सेटअप लेकर आओ, उससे स्टार्ट करो। लेकिन अगर आप एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हो, आपका बजट नहीं है, आप एकदम से सिस्टम विस्टम नहीं ले सकते, तो भाई आप अपने मोबाइल से शुरुआत करो, जैसे मैंने आपको बताया, फिर आपको सिस्टम की जरूरत नहीं है, बाद में सब कुछ अरेंज हो जाता है जब यूट्यूब से पैसा आता है। तो मैंने आपको यूट्यूब की अर्निंग तो बता दी, अब हम बात करते हैं कि आप लोग स्पॉन्सरशिप से कितना पैसा कमा सकते हो। मान लो भाई आपका gaming channel ग्रो हो रहा है और आपके वीडियो पर दस हजार व्यूज आने शुरू हो जाते हैं, दस हजार व्यूज इतना ही मान लेते हैं, और आप अपने चैनल पर शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हो। अभी मैं शॉर्ट्स की स्पॉन्सरशिप की बात कर रहा हूँ, आप शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हो और आपकी वीडियो पर एक मिलियन व्यूज आ जाते हैं, तो आपको लोगो वाला स्पॉन्सरशिप मिलेगा। आपको एक स्क्रीनशॉट साइड में नजर आ रहा होगा, तो लोगो वाला स्पॉन्सरशिप मिलेगा, आपको ऊपर लोगो लगाना पड़ेगा। तो उस लोगो को लगाने का आपको एक मिलियन व्यूज पर चार से लेकर पाँच हजार रुपये मिलते हैं। अगर आपकी वीडियो पे दस मिलियन व्यूज आ गए तो आप खुद काउंट कर लेना पाँच हजार के हिसाब से कितने रुपये हो गए। तो सिर्फ आपको लोगो लगाने का पैसा मिलता है शॉर्ट्स पर। और अगर आप बहुत अच्छे तरीके से अपने चैनल को लेकर चल रहे हो और आप लॉन्ग वीडियो बनाते हो, लॉन्ग वीडियो पे आपके अच्छे खासे व्यूज आने शुरू हो जाते हैं, तो आपको दस हज़ार व्यूज पर भी हो सकता है दस हज़ार रुपये का स्पॉन्सरशिप मिल जाए। यस, ऐसा होता है, gaming channel में भी ऐसा होता है। जो टेक यूट्यूबर्स होते हैं वो दस हज़ार व्यूज पर पंद्रह हज़ार रुपये भी ले सकते हैं, लेकिन गेमिंग में ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि गेमिंग में भाई आपको पंद्रह मिलियन व्यूज इस तरीके से मिलते हैं। सीरियसली बता रहा हूँ, one point five million views इस तरीके से मिलते हैं। अगर शॉर्ट्स की बात करूँ तो ये बहुत आसान है शॉर्ट्स में गेमिंग पर, समझ रहे हो। टोटल गेमिंग के जाकर शॉर्ट्स देखना, वो बंदा किस तरीके से रोक के रखता है ऑडियंस को, बहुत खतरनाक तरीके से रोक कर रखता है। तो आप लोग भी यार ट्राई करो ना। तो अगर आप लॉन्ग वीडियो बनाते हो तो भाई दस हज़ार व्यूज़ पर मानकर चलो आप पाँच हज़ार रुपये ले सकते हो स्पॉन्सरशिप के। जब आपके हंड्रेड के एवरेज व्यूज़ आने शुरू हो जाएंगे, जब आपके हंड्रेड के एवरेज हो जाएंगे हर वीडियो पर हंड्रेड के व्यूज़, तो अच्छा खासा पैसा आप यूट्यूब से भी कमा सकते हो और स्पॉन्सरशिप से भी कमा सकते हो। यस, तो मैं उम्मीद करता हूं आपका ये डाउट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब आपका जो भी क्वेश्चन है कमेंट करो, कमेंट में पूछो यार, मैं आपको जवाब देने के लिए तैयार हूं, या वीडियो ही बना दूंगा उस टॉपिक पर अगर आप कहोगे तो। तो हो जाओ फिर कमेंट में शुरू, जो भी आपका क्वेश्चन है पूछो। मैं आपसे मिलता हूं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें एंड बाय।